नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ एक रोचक कहानी साझा करने जा रहे हैं। एक ऐसी कहानी जो साहस, सहनशीलता और भूली हुई इतिहास के बारे में है। इस वीडियो में हम आपको असम की असाधारण महिला joymoti के बारे में बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। असम भारत के पूर्वी भाग में स्थित एक सुंदर राज्य है जिसकी संस्कृति की धरोहर और इतिहास सदियों से है। हालांकि समय के पन्नों के बीच एक नाम ऐसा भी है जिसे छिपा दिया गया है और अक्सर नजरअंदाज किया जाता है, joymoti. सत्रहवीं सदी में जन्मी joymoti एक राजकुमारी थी और अहोम राजकुमार गदापानी की पत्नी थी। उनकी जिंदगी उस दौर में घटी जब अहोम साम्राज्य आंतरिक संघर्षों और बाहरी आक्रमणों का सामना कर रहा था। उनकी कहानी दुखद और प्रेरणादायक दोनों है। जयमती का मानना था कि गदापानी एक दिन लालुक सोला के तानाशाही शासन को समाप्त करके राज्य में शांति लाएगा। इसलिए राजा के गुप्तचरों द्वारा उसे पकड़ने से पहले ही उसने गदापानी को घर छोड़ने के लिए कहा। गदापानी अपने घर से भाग गए और कुछ दिनों के लिए उन्होंने नागा हिल्स में शरण ली। राजा की सेना गदापानी को ढूंढ नहीं पाई और जयमती को बंदी बना लिया। शाही अदालत के सामने लाए जाने और पूछताछ करने के बाद लालुक सोला को गदापानी का पता नहीं मिला और उसने सोचा कि अगर वह जयमती को सार्वजनिक रूप से प्रताड़ित करता है तो गदापानी स्वयं आकर प्रकट होंगे। उन्हें जयमती को जेरेंगा के खेत में एक पेड़ से बांध दिया गया और चाओडांग द्वारा दंडित किया गया। कठिनाइयों के बावजूद उन्होंने अपने पति और राज्य को क्षति पहुंचाने वाली किसी भी जानकारी को नहीं दिया। लालुक सोला को उन्होंने संघर्ष का प्रतीक बन लिया और अत्याचार के बावजूद भी साहसिकता का प्रतीक बने रहे। आज असम में कई स्थान joymoti की कहानी की संवेदनशील अवशेषों को संजोते हैं। प्राचीन अहोम स्मारकों से लेकर शानदार ब्रह्मपुत्र नदी तक यह भूमि उनके नाम की बात करती है और हमें उनकी त्याग की याद दिलाती। उनकी बहादुरी और त्याग असम के लोगों की अदम्य आत्मा का प्रतिनिधित्व करते हैं। उन्होंने सिर्फ अपनी स्वतंत्रता के लिए ही नहीं लड़ी, बल्कि अपने पति और राज्य की मर्यादा और गरिमा के लिए भी। जब इस सजा की खबर गदापानी तक पहुंची तो वह नागा पहाड़ियों से वेश बदलकर जेरेंगा के खेतों में आ गया। एक अजनबी के रूप में वह जयमती से उसे दंडित करने के बजाय अपने पति के बारे में बताने के लिए कहता है, लेकिन जयमती उसे पहचान लेती है और उसे जाने के लिए कहती है। चौदह दिनों की यातना सहने के बाद जयमती की मृत्यु 27 मार्च 1679 को हुई। इस वीडियो को समाप्त करते हुए हम joymoti, Assam ki Bhuli hui Birangana को याद रखेंगे, जिसकी साहसिक कथा मनाई और दुनिया के साथ साझा की जानी चाहिए। हमारे इतिहास की छिपी हुई कहानियों को खोलना और उन्हें सम्मानित करना महत्वपूर्ण है। आज के समय में हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो ज्ञानवर्धक और प्रेरणादायक लगा हो तो लाइक बटन दबाना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।